अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। तो राजस्थानी स्पेशल वाली बैंगन मसाला की सब्ज़ी बनाने के लिए पाँच छः लहसुन की कलियाँ और हरी मिर्ची को कूट लेना है। दो चम्मच हमने धनिया पाउडर ले लेना है, दो चम्मच लाल मिर्ची का पाउडर, उसके बाद ये आधा चम्मच हल्दी और आधा चम्मच काली मिर्चें, ज़ीरा पाउडर हमने ले लेना है आधा चम्मच, और ये कुटा हुआ लहसुन और आम, हरी मिर्चें और नमक आपके टेस्ट के हिसाब से। बस इतने मसालों की हमें ज़रूरत पड़ेगी। तो हमें इसमें थोड़ा सा पानी डाल के एक पेस्ट टाइप बना लेना है और इसी को हमने बैंगन के अंदर भरना है और बाकी एज ए मसाला यूज़ करना है। तो आप देख सकते हैं थोड़ा सा पानी डाल के हमने इसको बना लिया है। यहाँ पर हमें एक प्याज की ज़रूरत है, तो ये मैंने वायरलेस चॉपर लिया है। बहुत वर्दी है, बहुत बहुत ही क्विकली प्याज हो जाती है और जितनी बारी करना चाहो हो जाएगी। तो ये देखिए प्याज हमारी हो गई है, ठीक है। अब क्या करेंगे हम, ये जो मसाला है उसको लेंगे और हमने बैंगन को नमक के पानी में धो कर रखा था ताकि वो काले ना पड़े। उसमें हमने चीरा लगाया और आप देख सकते हैं इसमें हमने इस तरीके से ये मसाला भर देना है, ठीक है। आ, बहुत ही यमी लगते हैं। सो अब तक हमने हैदराबादी बघारे बैंगन बनाए थे, लेकिन ये वाले बैंगन सीरियसली टक्कर दे रहे हैं हैदराबादी बैंगन को। बहुत ही यम है, मुझे बहुत पसंद आए। चलिए जल्दी से सब बैंगनों में भर लेते हैं। अब हमने क्या करना है, एक से डेढ़ चम्मच तेल ले लेना है। तेल में सबसे पहले ज़ीरे को डाल देते हैं और ज़ीरा हम क्रैकल होने देते हैं। तो ये जो हम बैंगन बना रहे हैं ये हम आलू के साथ मिक्स करके बना रहे हैं। तो दो आलू भी हमने लिए हैं जिसे हमने धोकर कट करके नमक के पानी में रखा था, ठीक है। तो खड़े खड़े उन्हें कट किया था हमने। तो ये देखिए ये सारे के सारे आलू हमने थोड़े से फ्राई कर लेना है तेल में, ठीक है। जैसे ही आलू हो जाए, जो हमने एक प्याज जो हमने बारीक चॉप करके रखी है वो हमने डाल देना है और आलूओं के साथ में प्याज को हल्का सा कलर चेंज होने तक फ्राई कर लेना है, ठीक है। अब हम इसमें नमक डालेंगे। नमक आप अपने ऑफ कोर्स टेस्ट के हिसाब से डाल दीजिएगा। फटाफट से मिक्स कर लेते हैं। उसके अब हम इसमें टमाटर डालेंगे। टमाटर को थोड़ा सा चलाएंगे। उसके बाद थोड़े से सूखे मसाले डालने की ज़रूरत है, तो एक छोटा चम्मच इसमें धनिया पाउडर और मिर्ची और आधा चम्मच हल्दी, ये इतना हम डाल देते हैं और एक फाइनली अच्छी तरीके से मिक्स कर लेते हैं, ठीक है। अब क्या करना है, सारे के सारे भरवा बैंगनों को हमने आलूओं के साथ में डाल देना है, ठीक है। आ, उसके बाद एक अच्छी तरीके से इसे भी हम मिक्स कर लेंगे कि बैंगन ज़रा अच्छे से मिक्स हो जाए। उसके बाद जो मसाला हमारे पास में बचा है इसमें पानी डाल के हम उसको थोड़ा सा पतला कर लेंगे और ये मसाला भी हम बैंगनों के साथ में ऐड कर देंगे, ठीक है। तो ये हमने ऐड कर दिया है। उसके बाद हम इसी बोल से आधा बोल पानी भी डाल देंगे, ठीक है। अब फाइनली सारी चीज़ें हमने डाल दी है। तो फिर अभी क्या करना है, मिक्स कर लेके इसे हम बंद कर देते हैं और इंतज़ार करेंगे हम तीन सीटी का, ठीक है। बैंगन गल गए हैं, फटाफट से इसे हम सर्व कर लेते हैं। तो अब आप देख सकते हैं ये कितना यम और कितना ब्यूटीफुल लग रहा है। I hope कि सीरियसली आप इस रॉयल डिश को जल्दी से ट्राई करने वाले हैं और हमें फीडबैक में ज़रूर बताइए कि आपको ये Rajasthan की स्पेशल bharwa bengan एंड आलू की सब्ज़ी कैसे लगी। तो हमें आपकी कमेंट का बड़ी बेसब्री से इंतज़ार रहेगा। तो फिर मिलेंगे कुछ नया लेकर, तब तक के लिए आप इंजॉय कीजिए ये रेसिपी। मिलते हैं, अल्लाह हाफिज़।